आज जिस प्रोडक्ट के बारे में हम बात करने वाले हैं जो स्ट्रेस फ्री लाइफ रख सकता है, यानी कि हमारी बॉडी, ब्रेन बॉडी जो कोऑर्डिनेशन है और हमारी ओवरऑल वेलबींग के लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, उसकी बात हम कर रहे हैं barin one की। सो ब्रेन, आप जैसा कि आ, शायद आपको नहीं भी पता हो, पर आ, देखें ब्रेन जो होता है वो 86 बिलियन नर्व सेल से बना होता है, यानी कि 86 बिलियन नर्व सेल होती हैं ब्रेन में। कितनी सेल होंगी, कितना कनेक्शन होगा एक दूसरे के साथ में, तो अपने आप में एक बहुत कॉम्प्लेक्स सा ऑर्गन है ये। इसलिए आप देखेंगे मनुष्य जो है वो सबसे डिफरेंट है पूरी आ, आ, पूरी डाइवर्स बायोडाइवर्सिटी में। Human brain is very unique, very innovative, और जो सोच सकता है और जो याद कर सकता है, ये दो कैपेबिलिटी ह्यूमन ब्रेन में ही है। सो, इसके अलावा आप देखेंगे मोर देन ट्रिलियन कनेक्शन, यदि इन सेल को कनेक्शन करके देखेंगे एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ जो कनेक्टेड है उसमें ट्रिलियन ऑफ कनेक्शन है, जिसमें ब्रेन और नर्व सेल एक दूसरे से पूरी बॉडी में जुड़े होते हैं। सो, इतने कनेक्शन हैं। सो, बड़ा कॉम्प्लेक्स सा मुझे लगता है कि एक सर्किट हाउस है ये, छोटा भी फॉल्ट बहुत बड़ी आ, दिक्कत कर सकता है। सो, इसको संभालना बहुत जरूरी है। द नर्वस सिस्टम, इसको बोलते हैं brain is the part of nervous system basically. ये पूरा एक नर्वस सिस्टम है जिसमें ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड है, स्पाइनल कॉर्ड आपकी रीढ़ की हड्डी के होते हुए आती है, और नर्व नर्व सेल हैं जो एंटायर बॉडी को ये फंक्शन करती हैं पूरे कंट्रोल में। आप, मैं क्या बोल रहा हूँ, ये कंट्रोल करना भी आपका ब्रेन और नर्व सिस्टम का काम है। आप अपने आप को कितना कंट्रोल कर सकते हैं, सारा ब्रेन, ये जो कोऑर्डिनेशन है, जो बॉडी का जो सेंटर है कोऑर्डिनेट करने का, ये नर्वस सिस्टम है। सो, एक और फैक्ट आपको बता रहा हूं कि ट्रिलियन ऑफ सेल्स आपके गट में पाई जाती है माइक्रोब्स के रूप में। माइक्रोब्स का मतलब यहाँ पे बैक्टीरिया, फंगस, जो हमारे बॉडी के लिए बहुत अच्छा एक तरीके से फ्रेंडली हमारे लिए हैं और हमारे लिए बहुत हेल्पफुल रहते हैं डाइजेशन से लेके इम्यूनिटी तक। ब्रेन गट कनेक्शन सीधा है, जैसा खाओगे अन्न वैसा रहेगा मन। तो इसका मतलब है कि आपके पेट का कनेक्शन सीधा आपके ब्रेन से, आपके मूड से, आपके बिहेवियर से है। आज जैसा आप फास्ट फूड खा रहे हैं इसलिए आपके फास्ट बिहेवियर चेंजेस होते हैं, फ्रिक्वेंट बिहेवियर चेंजेस होते हैं, एकदम से गुस्सा आना, सो टेम्पर होना, डिप्रेशन में जाना। सो कहीं ना कहीं आपका जो डाइट है वो एक तरीके से आपको day by day brain body करने कनेक्शन में लूज कर रहा है, जिसकी वजह से आपको ये सिम्टम्स बहुत ज्यादा आज के टाइम पे आ रहे हैं। जो साइकेट्रिक के और न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर हैं वो इंक्रीज हो रहे हैं पिछले 20 साल से, इनमें बहुत बड़ी तेजी आई है। न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स बेसिकली डिमेंशिया है, आपका पार्किंसंस है, अल्जाइमर है। आप देखिए 40 साल, जो आदमी 40 साल प्लस के हैं उनको महसूस होता होगा कई बार वो जैसे ही कुछ सोचा थोड़ी देर में हमको उनको वो भूल जाते हैं कि यार मैं क्या सोच रहा था, क्या अभी क्या बोल रहा था। सो ये एक तरीके से सिग्नल है कि आपका न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर यानी कि एज रिलेटेड जो न्यूरो डीजनरेटिव डिसऑर्डर हैं वो पैदा होने स्टार्ट हो गए, मेमोरी से स्टार्ट होते हैं, फिर इम्पेयरमेंट पे जाते हैं, कॉग्निशन फंक्शन को अल्टर करते हैं और धीरे धीरे आदमी को याददाश्त शक्ति और डिसीजन लेने की पावर जो है वो कमजोर पड़नी स्टार्ट हो जाती है। सो ये पिछले दो डिकेड से और ज्यादा बढ़े हैं। Chronicle illness like diabetes, obesity, CVD और ये जितने भी आप देख रहे हैं, चाहे लीवर के डिसऑर्डर हैं या आपके हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, मोटापा है, डायबिटीज है, ये कहीं ना कहीं आपके सीधे ब्रेन के फंक्शन को इन्फ्लुएंस करते हैं, अल्टर करते हैं। और आप देखेंगे इनकी वजह से भी ब्रेन को ब्रेन हेमरेज, ब्रेन स्ट्रोक आना, मेमोरी लॉस होना, फास्ट एजिंग होना ब्रेन की, ब्रेन का सिकुड़ जाना, ये सारी प्रॉब्लम आपको आ, इनकी वजह से भी होती जा रही है। और आप देखेंगे डायबिटीज इंडिया में सबसे ज्यादा, वर्ल्ड लेवल पे सबसे ज्यादा है। We are the diabetic capital, you can say. Obesity, मोटापा आप देखेंगे बच्चों बच्चों में भी आ रहा है। सो, ये कहीं ना कहीं सारी चीजें ब्रेन के फंक्शन को डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करती हैं, तो इसकी हेल्थ मेंटेन करना हमारे लिए आज के टाइम पे एक चैलेंज बनता जा रहा है। इसके अलावा poor diet and sedentary lifestyle, जो पुअर डाइट, हम आज फास्ट फूड खा रहे हैं, अनइवन डाइट खा रहे हैं, बिना फाइबर वाली डाइट खा रहे हैं, लो एंटीऑक्सीडेंट इंटेक कर रहे हैं, इवन हम प्रो, प्रोबायोटिक फूड नहीं खा पा रहे, इसकी वजह से बहुत ज्यादा ब्रेन पे इन्फ्लामेशन होता है और इन्फ्लामेशन के कारण बहुत सारे चेंजेस आपको आते हैं। क्रोनिक, ये क्रोनिक इन्फ्लामेशन कॉज करती है आपकी पुअर डाइट, सेडेंटरी लाइफ और even obesity, CVD, diabetes, cholesterol का इम्बैलेंस होना, हार्मोन का इम्बैलेंस होना, ये these influencing और you they are causing the chronic inflammation in the body and chronic inflammation cause neuro inflammation. जब नर्वस सिस्टम में इन्फ्लामेशन बढ़ जाएगा तो आपको एक तरीके से नर्वस ब्रेकडाउन और न्यूरो डिजनरेटिव डिसऑर्डर हैं जो मेमोरी से एक तरीके से सीधा असर मेमोरी पर डालते हैं और आपको स्ट्रेस और डिप्रेशन की तरफ लेके जाते हैं। और इवन यही क्रोनिक इन्फ्लामेशन वास्कुलर नैरोविंग कर देता है। वास्कुलर नैरोविंग का मतलब है जो पतली पतली आपकी खून की नलियां उनको और सिकोड़ देता है और उनको नैरो कर देता है, जिसकी वजह से कहीं ब्लॉकेज बन जाती है और जिसकी वजह से ब्रेन हेमरेज या ब्रेन स्ट्रोक, ब्रेन अटैक आने का एक खतरा रहता है, पैरालिसिस का अटैक आने का खतरा रहता है। It is all because of the chronic inflammation. Chronic inflammation कहाँ से आ रही है? पॉल्यूशन से आ रही है, पेस्टिसाइड से आ रही है, स्मोकिंग इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। और आप जब अनहेल्दी डाइट लेते हो, जैसे ज़्यादा से ज़्यादा आप स्वीट्स खाते हो, ज़्यादा से ज़्यादा कार्ब आप लेते हो, रिफाइंड कार्ब लेते हो, चीनी से बनी चीज़ें, ये चीज़ें क्रॉनिक इन्फ्लामेशन आप में कॉज करती है और वो धीरे धीरे सारी बॉडी में इन्फ्लामेशन के प्रॉब्लम करती है। और वास्कुलर जो सिस्टम है, जो खून का खून को सर्कुलेट करता है ब्लड को, उसका नैरोविंग होना, उसकी जो कैपिलरीज है उनका नैरोज होना, तो अपने आप में एक तरीके से हार्ट पे और ब्रेन पे लोड डालता है, जिसकी वजह से आपको हो सकता है आप हाई हाइपर बीपी के शिकार हो जाएं, हो सकता है कि आप के कहीं पे ये वास्कुलर सिस्टम में रप्चर में आ जाए, यानी कि ब्रस्ट हो जाए, और उसकी वजह से आपको पैरालिटिक अटैक आना और सो मैनी टाइप ऑफ के डिसऑर्डर आपको हो सकते हैं। सो, यहाँ पे अब आता है डिप्रेशन एंड स्ट्रेस। जैसे आज के टाइम पे देखेंगे क्रॉनिक डिप्रेशन एंड स्ट्रेस है, ये हमारे पेट के भी जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है उसके कॉन्ट्रैक्ट, उसके जो कॉन्ट्रैक्ट होता है बार बार में, उसके कॉन्ट्रैक्शंस को भी एक तरीके से अल्टर करता है। और दूसरी तरीके से जो ये हमारा पेट खाया पिया जब नीचे जाता है, जैसे आप निगलते हो ना, तो इसको पेरिस्टाल पेरिस्टालिक एक तरीके से मूवमेंट बोलते हैं। सो पेरिस्टालिसिस इस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं। ये इसमें यदि चेंज आए ना कॉन्ट्रैक्शन में और पेरिस्टाल मूवमेंट में, तो ये क्या करता है, जो हमारा खाया पिया है वो एक पर्टिकुलर टाइम तक एक पर्टिकुलर पेट के एरिया में रहना चाहिए। यदि सपोज करो आप आपको लूज मोशन लगा, खाया पिया एकदम से आप लूज लूज मोशन आपको होने की वजह से बाहर निकल जाता है, यानी कि कॉन्टेक्ट टाइम वो नहीं रहा जो आपकी बॉडी में डाइजेशन के लिए आपको चाहिए था, उसकी वजह से आपका डाइजेशन हर्ट होता है। उसकी वजह से हो सकता है कि आपको माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी हो जाए, हो सकता है कॉन्स्टिपेशन हो जाए, हो सकता है पाइल्स हो जाए। सो डिप्रेशन और स्ट्रेस भी बहुत बड़ा कारण है। और जब आपका ये हो जाता है तो ओवर एसिडिटी बनना और ये सरफेस कॉन्टेक्ट टाइम को अल्टर कर देते हैं, जिसकी वजह से एक तरीके से एक प्रॉब्लम और आती है जिसको हम लीकी गट बोलते हैं। सरफेस परमिएबल बना देता है। ये परमिएबल का मतलब है कोई भी चीज जल्दी से आपकी इस गट लाइन से ब्लड में डायरेक्ट मिलेगी, और जब गट लाइन से बिना डाइजेशन का फूड डायरेक्टली मिलेगा लीकी गट की वजह से, तो इन्फ्लामेशन कॉज होगा। इन्फ्लामेशन कॉज होगा तो न्यूरो इन्फ्लामेशन और वास्कुलर नैरोइंग होने के कारण आपके ब्रेन पे एक्स्ट्रा प्रेशर और आपकी मेमोरी, आपके न्यूरो डिजेनरेटिव डिसऑर्डर्स, ये सारी चीजें प्रॉब्लम आपको आनी स्टार्ट होती है। और विद the time आपकी हर वाइटल ऑर्गन्स पे इफेक्ट करना स्टार्ट ये करता है, क्योंकि ब्रेन ही आपका मास्टर है, आपकी बॉडी को, सारी बॉडी को कंट्रोल करता है। <clears throat> हाँ, सो ब्रेन वन क्या करता है, help to alleviate stress and depression. ये सबसे पहले तो आपको मैं बताऊं, आपके स्ट्रेस और डिप्रेशन को कम करता है, क्योंकि इसमें इसके फॉर्मुलेशन में एल-थियानाइन, ट्रिप्टोफेन जैसी ऐसी चीजें डाली गई हैं जो आपके हैप्पी हार्मोन को बढ़ाने में हेल्प करती है। जैसे जिंको बिलोबा है, एल-थियानाइन है, ग्रीन टी का एक्सट्रैक्ट बोला जाता है उसको, ग्रीन टी में पाया जाता है, और आपका एल ट्रिप्टोफेन है, ये हैप्पी इंडेक्स आपके जो खुशी वाले हार्मोन है उनको बढ़ाने का काम करता है, जिसकी वजह से आप स्ट्रेस और डिप्रेशन पे कंट्रोल कर पाते हो और इसकी वजह से आपके गट की हेल्थ भी ठीक रहती है और आपका इन्फ्लामेशन भी कंट्रोल हो जाता है। ये इंप्रूव करता है आपके बिहेवियर और मूड को, क्योंकि आपका डाइजेशन से सीधा का सीधा कनेक्शन है आपके ब्रेन का। तो स्ट्रेस कम होगी तो मूड और बिहेवियर भी चेंजेस आना स्टार्ट होगा। इवन आपका जो कोऑर्डिनेशन है ब्रेन और बॉडी को वो भी बहुत अच्छा होता चला जाएगा with the time. Prevent neuro degenerative disorder, ये जो आपके विद the time 40 साल के बाद जो मेमोरी लॉस होना, कॉग्निशन पावर में जाना और एक तरीके से फास्ट डिसीजन ना ले पाना, इवन बीपी की प्रॉब्लम रहना, स्ट्रेस मीडिएटेड जो डायबिटीज है वैसी प्रॉब्लम हो जाना, इन सारी चीज़ों को एक तरीके से ये हेल्प करता है आपकी, ये ना हो आपकी बॉडी में, यदि हो भी गई है तो इनको रिवर्स करने में और इनको डिले करने में ये हेल्प करता है। So improve brain body coordination, particularly brain और बॉडी का कोऑर्डिनेशन बना रहता है तो आपकी बॉडी में ही हीलिंग पावर इतनी होती है कि वो बहुत सारी बीमारियों से लड़ सकता है। Helps to improve gut health, stress कम होगा तो कंट्रोल करते हैं या उसको प्रमोट करते हैं। सो एंडोक्राइन सिस्टम के लिए सबसे पहले एंडोक्राइन सिस्टम ही हमारा जो ग्लैंड्स होती हैं, जैसे थायराइड एक ग्लैंड है, <coughs> सॉरी हाइपोथैलेमस हमारी एक ग्लैंड है, गोनोइड्स, ओवरीज ये भी ग्लैंड ही है हमारी बॉडी में, पेनक्रियाज ये ग्लैंड है। तो इनकी हेल्थ पर सीधा असर डालता है और इनकी हेल्थ के कारण आपको पता है क्या क्या हमारी बॉडी में कंट्रोल होता है और इनकी आ, आ, इनके फंक्शन चेंज होने से क्या क्या बॉडी में चेंज हो सकता है। पेनक्रियाज के चेंज होने से डायबिटीज, गोनोइड्स जो है ओवरीज में कोई इन्फ्लामेशन या चेंजेस आता है तो फर्टिलिटी पे इशू पड़ता है, पीरियड साइकिल पे पड़ता है, मेल्स में स्पर्म काउंट कम होना स्टार्ट हो जाता है। सो वाइटल फंक्शन जो है एंडोक्राइन सिस्टम से कंट्रोल होते हैं और एंडोक्राइन सिस्टम का सबसे बड़ा जो कंट्रोलिंग है वो है पिट्यूटरी और थैलेमस, जो हाइपोथैलेमस हमारी ग्लैंड है जो हमारे दिमाग में ही पाई जाती है, हमारे दिमाग का एक पार्ट होती है। सो, आपको यदि हेल्दी रहना, ओवरऑल हेल्दी रहना, तो ब्रेन वन आपकी बहुत बड़ी हेल्प कर सकता है और आप दूसरे तीसरे दिन ही अपनी बॉडी में एक नई ताजगी पा सकते हैं, एक नई एनर्जी पा सकते हैं, एक नया आप में एंथुसियाज्म बढ़ जाएगा जो आपकी हेल्प करेगा आपकी बॉडी को एक तरीके से रीजनरेट करने की एक तरीके से न्यू एनर्जी आप में फील हो, होगी। दो या तीन दिन आप इसको यूज करते हो जाएंगे तब। स्लीप क्वालिटी को इम्प्रूव करता है ये, अच्छे से आपको नींद आना स्टार्ट होगा, अच्छे से आप रिलैक्स कर पाएंगे। स्ट्रेस मीडिएटेड डायबिटीज जैसी चीजें आजकल एक रिसर्च में पाया गया है, जो स्ट्रेसफुल होते हैं उनको डायबिटीज ज्यादा होती है। इसका इसके पीछे रीजन ये है कि आपका ब्रेन और आपका एंडोक्राइन सिस्टम जो पेनक्रियाज को भी कंट्रोल कर रहा था, एक दूसरा इंसुलिन को भी रेजिस्टेंट कर देता है, जिसकी वजह से आपको टाइप टू डायबिटीज होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और उसको रिवर्स करने में ब्रेन, क्योंकि हमारा लास्ट टाइम एक्सपीरियंस रहा है कि ब्रेन जो हमारा प्रोडक्ट था ब्रेन से रिलेटेड, उन लोगों ने लिया था स्ट्रेस के लिए, ब्रेन के लिए, बट उनको बेसिकली रिजल्ट आए डायबिटीज में, बेसिकली रिजल्ट आए हाइपरटेंशन में, बेसिकली उनको रिजल्ट आए ओवरऑल बॉडी के फंक्शन में, उनके मूड में, उनके हॉर्मोन्स में। सो, ये एक तरीके से मल्टी फंक्शनल काम करता है ब्रेन वन, क्योंकि इसके मल्टीपल इंग्रेडिएंट इसमें डाले गए हैं जो एक एक दूसरे को कोऑर्डिनेट होकर काम करते हैं। Enhance alertness, concentration, cognitive health, enhance memory power, age related जो मेमोरीज इशू हैं वो सारी चीजें ये काम करने का काम करता है। इसके पीछे इसका फॉर्मुलेशन है, जो साइंटिफिक फॉर्मुलेशन है ब्रेन वन का। इसमें जिंको बिलोबा एक्सट्रैक्ट है, बोकोपा मोनरी है, अश्वगंधा है इसमें, वो भी केएसएम वाला है, गोटू कोला एक्सट्रैक्ट है, डीएचए है। जो आपको ग्रीन वाला आ, इस पूरी दोनों टेबल में ग्रीन वाली चीजें जो दिख रही हैं, ये पहले भी थी हमारे उसमें, पर यहाँ पे ये ग्रीन वाली चीजें ये ज्यादा बढ़ाई गई हैं पहले के फॉर्मुलेशन से, इसको और पावरफुल किया गया है। आ, इसके अलावा जो रेड में दिख रहे हैं ये ये पहली बार डल रहा है। आप देखो कितना फॉर्मूला चेंज है। ट्रांस रेस्वेराट्रोल आपका पहली बार डल रहा है जो कि पेटेंटेड है एंथम का। L theanine, astaxanthin B six B one ये पहले भी थे, अभी भी हैं। जो एस्टाजेंथिन ब्रेन के लिए बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट होता है। एल थियानाइन आपके हैप्पी हार्मोन सेरोटोनिन से लेके आपका डोपामाइन रिलीज करवाने में, बी सिक्स आपके मेटाबॉलिक चीजों को एक तरीके से कंट्रोल करने में। फॉलिक एसिड डाला गया है क्वाड्रीफोलिक का, जो कि पहली बार Astonea One फैमिली ही इंडिया में लॉन्च करे क्वाड्रीफोलिक को as a best folic acid form में, जो हाईएस्ट एब्जॉर्बेबल है और हाईएस्ट इसकी बायोलॉजिकल वैल्यू है। ट्रिप्टोफेन टायरोसिन ये भी आपके हार्मोन को बनाने में एक तरीके से हेल्प करते हैं और रिलीज करवाने में हेल्प करते हैं। एन एसिटाइल कोलिन है जो आपके न्यूरो मैसेंजर का काम करता है। फॉस्फेटिडाइल सीरीन है, ये एक तरीके से ब्रेन बॉडी के सिग्नल को बेस्ट करने का काम करते हैं। एल सीरीन, ट्रांस टेरोस्टिलिबिन, फिसिटीन टीएमजी, ये आपके जीनोम हीलिंग पे काम कर रहे हैं, फिसिटीन टीएमजी, ट्रांस टेरोस्टिलोबिन। और उसके अलावा जिंक और कॉपर है इसमें, जो कि ब्रेन की हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। विटामिन ई बी ए एस एफ का लिया है, ये भी पेटेंटेड है, D alpha tocopherol acetate form में। और बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन और सिलेनियम, ये भी एक तरीके से आपके डीएनए को रिपेयर करने का काम करता है। और साथ में प्रोबायोटिक जो कि गट जैसा है आपका, जैसा खाओगे अन्न वैसा रहेगा मन, और अन्न को अच्छे से डाइजेस्ट करने में और उसको पेट से बाहर निकालने में प्रोबायोटिक ही हेल्प करते हैं। सो एक साइंटिफिक फॉर्मूला, नए तरीके से डेवलप किया हुआ फॉर्मूला अब आपके पास, और ये मैं फिर से चैलेंज से कह रहा हूँ, ये वाला फॉर्मूला पूरी मार्केट में नहीं है, किसी के पास भी नहीं है सर। किसी का मतलब किसी के, मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ, यदि ऐसा फॉर्मूला हो तो जरूर मुझे आप बताना, गाइड करना कि सर उनके पास है। There is no another formula like that जो ब्रेन वन में है, because हमने इसको अलग अलग फैक्टर पे, जैसे वो पांच आपके कोर बताए थे ना, हर कोर के हिसाब से बना, उसके बाद भी सब कोर है इसमें। सब कोर का मतलब है, अब यहाँ पे आप देखेंगे ट्रांस रेस्वेराट्रोल है, ये क्या करता है, ये बेसिकली ब्लड फ्लो को इंटरप्ट नहीं होने देता और आपकी जो खून की नलियां हैं उनको जो नैरोइंग होती है उनको रिलैक्स करने का काम करता है। जैसे हमारा एक प्रोडक्ट था एल आर्जिनिन, एल आर्जिनिन भी ऐसे काम करता है। तो ट्रांस रेस्वेराट्रोल आपकी खून की नलियों के की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, तो सर्कुलेशन अच्छा रखता है। तो ये सब कोर हैं इसमें। अब यहाँ पे आप देखेंगे आ, हमने स्ट्रेस को वो करने के लिए, कोप अप करने के लिए अश्वगंधा है, जिंको है, और आपका यहाँ पे हम देखेंगे एल ट्रिप्टोफैन है और एल थिएनाइन है, ये स्ट्रेस को कम करने के लिए है। डीएचए है, ये आपकी जो ब्रेन की सेल को दोबारा से रीजनरेट करने का काम करता है। सेलेनियम आपके ब्रेन की जो न्यूरोसेल है उनके डीएनए को मजबूत करता है। प्रोबायोटिक आपकी, ये तो मैंने फाइव कोर में बता ही दिया था। फाइव कोर में से सब कोर में यहाँ देखेंगे एसिटाइल कोलिन और फॉस्फेटिडाइल सीरीन, ये बेसिकली क्या काम कर रहे हैं, ये न्यूरो में जो आपका दिमाग सोचता है वो आपकी बॉडी तक जल्दी पहुंचाने का काम करते हैं, जिससे आपकी अलर्टनेस एकदम से आप जैसे स्पोर्ट्स मैन के लिए तो बहुत जरूरी होता है। एक बेस्ट एग्जांपल देता हूं मैं आपको इस चीज का। जितने भी क्रिकेटर होते हैं वो 40 साल के आसपास आके रिटायरमेंट ले, ले, ले लेते हैं बेसिकली बैट्समैन और इवन बॉलर भी। इसके पीछे रीजन क्या है, ना तो उनकी क्लास गई, ना उनका इवन उनके तो पास एक्सपीरियंस भी है, मेंटल गेम भी आ जाता है, बट क्या हो जाता है, स्लो डाउन हो जाता है उनका एक्शन स्लो डाउन हो जाता है, जिसकी वजह से वो बीट होना स्टार्ट हो जाते हैं। उन सामने वाला यदि न्यू कमर है वो उस स्पीड से बॉल फेंकेगा, उनका बैट है ना माइक्रो सेकंड में, वो आपको लगेगा नहीं बट माइक्रो सेकंड में स्लो होने के कारण वो बीट हो जाते हैं और जल्दी से एक तरीके से आ, आ, उनका आउट होने के चांसेस, उनके परफॉर्मेंस गिरने के चांस होते हैं। तो 40 साल के आसपास वो रिटायरमेंट ले लेते हैं। सो, एसिटाइल कोलिन और फॉस्फेटिडाइल सीरीन उन स्पोर्ट्समैनों के लिए भी बहुत अच्छा है जो स्पोर्ट्स करते हैं, जो अपना फास्ट रिएक्शन, फास्ट एक्शन चाहते हैं और अलर्टनेस चाहते हैं। इवन वो उनके लिए भी अच्छा है कि आप डेली स्टेज पे जा रहे हैं या प्रोस्पेक्टिंग कर रहे हैं तो एक तरीके से आप अलर्टनेस बढ़ेगी और आप हाजिर जवाबी भी एक तरीके से बनते जाएंगे। इसके अलावा जो आपके बच्चे आ, कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ज़्यादा पढ़ाई कर रहे हैं, या आप कॉर्पोरेट सेक्टर में ज़्यादा काम कर रहे हैं, ऑफिस में आपके वर्कलोड ज़्यादा रहता है, तो ब्रेन रिलैक्सिंग, सर्कुलेशन और आपका न्यूरो मैसेंजर ये बहुत ज़्यादा आपको चाहिए। तो इस इस प्रोडक्ट में वो सारी चीज़ें हैं जो आपको एक लेमन से लेके कॉर्पोरेट तक के लोगों के लिए प्रोडक्ट बहुत अच्छा है। स्पोर्ट्समैन से लेके ओल्ड एज तक के पीपल के लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट, एक बहुत अच्छा फॉर्मुलेशन Astonea One फैमिली लेके आई है आप लोगों के लिए। जिंको बिलोबा अश्वगंधा आपका anti stress, blood flow, anti trans astaxanthin, fisetin, pterostilbene, cognitive enhancement, improve blood blood brain barrier, amino acid TMG है, help to reduce stress and anxiety, DHA brain development, tryptophan, tyrosine, serotonin metabolism, regulates the mood, जो मैंने बता ही चुका हूं मैं आप लोगों को। फोलिक एसिड है आपका, जिंक है, कॉपर है, ये भी मूड को रेगुलेशन करता है। सिलेनियम जो आपके न्यूरो डिजनरेटिव डिसऑर्डर है उनको बचाने में आपकी हेल्प करता है।